तो है ट्रेडर्स वेलकम अगें तो काफी दिनों के बाद मुलागात हो रही है तो टाइम तो वेस्ट नहीं करने वाले सिधा डी लेंगे है और फैसा ही वेस्ट करने वाले है तो यहां पर देखो यहां पर पहल तो market का देखो ध्यांसे market का pressure है downward action यहाँ से एकदम से upward action के लिए थोड़ा moment हुआ लेकिन यहाँ पे फिर से वैसी ही conditions market ने दी कि यहाँ तो यहाँ तो upward action पे जाएगा यहाँ से यहाँ से sorry यहाँ से downward action जाएगा यहाँ फिर यह candle upward action पे move करेगी ठीक है दो possibilities यहाँ पे दी थी दोनों को ही खतम करके trade लेते है possibility पे जीना क्या जीना पहले तो profit earn करने के लिए हमें भई trade भी छोटी ही लेनी चाहिए $600 करते है इन्वेस्ट फर्स टेड पे down for one minute और down लेने का reason बताते हैं अभी see यह candle downward action पे बता रही है next candle downward bunny trade कहां पे लिए इस place पे जो कि as a resistance काम करेगा अगर downward action पे market जाएगा तो हमें trade हमेशा यहाँ पे नहीं लेनी है यहाँ पे avoid करनी है इस point पे avoid करनी है trade लेना इस point के आसपास आपको trade लेना है हमेशा याद रखना इसको ठीक है पहली बात clear हो गई समझ आगी तो 600 dollars का profit जो है वो pocket में डालते हैं और एक ही video का अच्छे से तुमको brief explanation देखे यह video को समाप तो नहीं करेंगे लेकिन एक और trade लेंगे देखो last second में कितना ज़्याद fluctuations हो यह fluctuations हमेशा भई दिक्कत देने वाली रहती हैं तो यहां पर या तो यह इस point का सबसे बड़ा हिस्सा है या तो यह support काम कर जाएगा या तो यह यहां से फिर से as a resistance फिर से downward action पर करने वाला है अब देखते हैं कि किस डिरेक्शन पर मूव करेगा और उसी डिरेक्शन पर एक ट्रेड और लेंगे हम तो देखते हैं कि अपना कितना बजट करते हैं अगर 500 डॉलर्स का में profit है तो 250 डॉलर्स अभी इन्वेस्ट करेंगे देखना है कि यह केंडल किस डिरेक 50 डॉलर्स सेञे अपवड एक्शन्स अंगोण आ 5चाएं अगा अङर हमारे पास देखो यह वाली तो वह देखो यह पिस प ही दियें तो वेट करो लॉस होया प्रॉफिट डेजंट पैटर क्योंकि भई 500 डॉलर का प्रॉफिट अल्रेडी पॉकेट में है ठीक है तो अगर यह फी प्रॉफिट आ जाता है तो अरांड अरांड हमारा 700 डॉलर के आसपास का प्रॉफिट निकल जाएगा अगे तोवफा देश्ट देखो पहुचने वाला है थोड़ा सा देखो वा यार last seconds में कहा स blending गया और हम सिलोब गए बाय ऑर नो भैँ डेखना चाहोगे इसको एक्क्या ठीक हुई है वाधना चाहोगे इसको मैं बताता और श्वारं आपको यह ओपन ही नहीं हो रहा भई वरना मैं अभी अभी पता देता है यह ओपन नहीं हो रहा भाई यह नहीं हो रहा एक सेकेंड माईनर सेकंड से यहां वह लॉस हुआ यार माइनर सेकंड्स यार मतलब की 0.5 millisecond जलो कोई बात नहीं फिर भी 250 डॉलर्स अगर हमारे पास है तो वीकन आइ तिंक गो 300 डॉलर्स अभी आइ तिंक हमारे पास लेफ्टे तो लेट्स ट्रेड अगें विद 300 डॉलर्स वाव बहुत सभी बहुत ही सभी बहुत ही सभी पैटन पैटन नाव ए विल शो यू वाई आइ गो फोर अप्ट्रेड है देखो जादा एनलीसिस करने की जरूरत नहीं पड़ी यहां पर एक तो इसको एक्टिवेट हो जाता है यह एनलीसिस क्यों नहीं किया देखो मुवमेंट हुई कहां से यहां से और यह किस डिरेक्शन में मूव कर रहा है अब वाड एक्शन पर सिंपल सा एक छोटा सा पॉइंट था जिसको फाइंड आउट किया और ट्रेड लिया अब यह जो केंडल है इसका जो प्रैशर है वह बहुत लो रहा लेकिन शायद यह कैंडल जो है वह और अराउंड इस लेवल तक फॉप होनी चाहिए लेकिन यह भी यहां पर बहुत हुई देखो फॉर्म हुई लेकिन उतना नहीं फॉर्म हुई थोड़ा सा फॉर्म हुई जितना हुआ उतने में खुश है प्रॉफिट निकल गया फिर से वहीं पे तो इन दे एंड हमारे पास फाइव हंडर डॉलर्स प्रॉफिट में हैं हमारी पॉकेट में तो याद रखना हमेशा जो तुमको दिखाते हैं कि हमेशा ही प्रॉफिट होगा वैसा तुम्हारे साथ नहीं होने वाला क्योंकि कुछ प्रॉफेशनल्स होते हैं और तुम लोग हो बिल्कुल नूब तो प्रेक्टिस करो लर्निंग में मार्केट से यहां पे सीखो और टाइम बिताओ डेमो पे प्रेक्टिस करो दबा के और यहां पे पैटर्न को समझने की कोशिश करो किसी भी पैटर्न को अगर तुम समझने में कामयाब हो जाते हो तो वो प्रॉफेट दिलाएगा तुमको और प्रेशर पे मार्केट चलती है हमेशा यादखना स्मॉल टाइम पे प्रेशराइज जिस डिरेक्शन पे रहेगा स्मॉल टाइम पे यादखना आपके पैटर्न और बाकी चीजें बहुत कम वर्क करती है लेकिन जो प्रेशर रहता है वो बहुत वर्क करता है बहुत जादा सी जो मैंने कहा था प्रेशर मतलब जो आपकी फिजिक्स है सिंपल से रूल देखो यहां से आया और यहां पर ठीक है जा रहा है मूव कर रहा है कितना मूव करे पर जितना यह गीरा होता है उसके हाफ के अराउंड यह मूव करता है जैसे आपका यहां पर रजिस्टन्स लेवल है इसको चेक करना आप अभी ठीक है अभी टाइम हो रहे है तो अगर आप इसको फ्यूचर में चेक करोगे तो यहां के बाद जो तीन बजे चार बजे का होगा यहां पे फिर से सबक्र या ओगा देन फिर से उपर गया होगा लेकिन यहां तकक कि आसपास का तो इसने डैफिनेट Shivya पे एक बार रेजिस्टन्स जरूर क्रेट किया होगा, बताते हैं आपको लो, सी, ये कैंडल आपकी कितना उपर देए, और अब देखो, यहाँ पे ये वाली कैंडल भी यहीं के आराउंड का फिर से रेजिस्टन्स लेके यहाँ पे डाउनोड एक्षिन मूव करेगा, इतना सिंपल है ट इसलिए प्रैक्टिस करो लर्निंग पे, ओके तो सी यू, तिल दे नेक्स वीडियो, तब तक के लिए, बेवेर फ्रॉस्ट सर, और लिंक पड़ा होगा नीचे, इस्क्रिप्शन पे, जाके जोइन कर लो, अच्छा है ब्रोकर, यहाँ पे अब तो इंडिया के लिए, बैं